नमस्कार, स्वागत है Jharkhand की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर।
सोशल मीडिया एक्स पर ट्रेंड हुआ कैंसिल जेएसएससी सीजीएल। Jharkhand में जेएसएससी सीजीएल का आयोजन पूरे Jharkhand में निर्धारित एग्जाम सेंटर पर 21 एवं 22 सितंबर 2024 को हुआ था। बता दें कि परीक्षा खत्म होने के बाद इस परीक्षा में कथित धांधली एवं पेपर लीक जैसे आरोप लगातार अभ्यर्थियों द्वारा लगाए जा रहे हैं। बता दें कि परीक्षार्थी एसएससी सीजीएल परीक्षा को रद्द करने को लेकर विरोध प्रदर्शन भी कर रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने सोशल मीडिया का उपयोग भी बढ़ चढ़ कर किया है, जिसके कारण सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर भी कैंसिल जेएसएससी सीजीएल ट्रेंड हुआ है। बता दें कि Jharkhand सीजीएल एग्जाम 2024 का आयोजन दो शिफ्ट में 21 एवं 22 सितंबर को हुआ था। पेपर वन का आयोजन पहली शिफ्ट में ख़त्म करवाया गया था, जिससे कि टाइमिंग साढ़े आठ से साढ़े दस बजे तक निर्धारित है। इसके बाद पेपर दूसरा का दूसरी शिफ्ट में सुबह साढ़े ग्यारह से दोपहर डेढ़ बजे तक करवाया गया था। Jharkhand में आउटसोर्सिंग कर्मियों के लिए Jharkhand सरकार लेगी बड़ा फैसला। Jharkhand की hemant soren सरकार आउटसोर्सिंग के माध्यम से कार्यरत हजारों कर्मियों को मानदेय और अन्य सुविधाएं देने की दिशा में एक महत्वपूर्ण निर्णय लेने जा रही है। खबर है कि Jharkhand उच्च न्यायालय के आदेश और कर्मियों की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए हेमंत सरकार ने एक प्रस्ताव तैयार किया है ताकि इनके हित में नीतिगत फैसला लिया जा सके। बता दें कि Jharkhand के सीएम hemant soren की अध्यक्षता में मंगलवार यानी आज होने वाली कैबिनेट की इस बैठक में इस पर इस प्रस्ताव पर चर्चा की जाएगी। खबर है कि वर्तमान में Jharkhand में इकतीस हजार से अधिक आउटसोर्सिंग कर्मी कार्यरत हैं। यदि इस प्रस्ताव को मंजूरी मिलती है तो यह सुनिश्चित किया जा सकेगा कि आउटसोर्स कर्मियों की जिम्मेदारी निर्धारित किया जाए, उनका शोषण रोका जाए। Jharkhand में 15 अक्टूबर से मानसून की विदाई, 10 अक्टूबर को बारिश की संभावना। Jharkhand में 10 अक्टूबर को Jharkhand के आठ जिलों में बारिश हो सकती है। वहीं खबर है कि 11 अक्टूबर को भी Jharkhand के कई इलाकों में बादल छाए रहने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो Jharkhand में 12 अक्टूबर से मौसम साफ हो सकता है। हालांकि 15 अक्टूबर से मानसून की विदाई संभव है। इसके बाद Jharkhand में ठंड बढ़ने लगेगी। बता दें कि Jharkhand में दुर्गा पूजा के दौरान बारिश बाधा बन सकती है। बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव का क्षेत्र का असर Jharkhand में शनिवार से ही दिखने लगा है। बता दें कि 10 अक्टूबर को Jharkhand के गुमला, जमशेदपुर, हजारीबाग, खूंटी, बोकारो, सिमडेगा, चाईबासा और खरसावां जिले में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। खबर यह है कि इस दौरान कई स्थानों पर गरज के साथ बिजली गिरने की भी संभावना है।
इधर झारखंड के चाईबासा से बड़ी खबर है। यहाँ शालीमार कुर्ला एक्सप्रेस ट्रेन को डीरेल कराने की की गई कोशिश। झारखंड के चाईबासा से बड़ी खबर सामने है। यहाँ पर एक बड़े हादसे की बड़ी साजिश रचे जाने का मामला प्रकाश में आया है। खबरों को माने तो झारखंड के चाईबासा में शालीमार कुर्ला एक्सप्रेस ट्रेन को डीरेल कराने की कोशिश की गई है। खबरों की माने तो झारखंड के चाईबासा जिले के सोनुआ रेलवे स्टेशन के समीप रेलवे ट्रैक के ज्वाइंट पॉइंट में बड़ा पत्थर फंसा दिया गया था। बता दें कि रेलवे ट्रैक के ज्वाइंट पॉइंट संख्या 101 ए और 102 बी पर पर किसी ने बड़े पत्थर रख दिया था। ट्रैक पर रेलवे की पेट्रोलिंग टीम ने पत्थर को देखा तो उसे ट्रैक से हटाया। खबरों की माने तो जिस समय अधिकारियों को ट्रैक पर पत्थर होने की जानकारी मिली, उस वक्त Shalimar Kurla express up line पर आने वाली थी। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को हॉस्पिटल से मिली छुट्टी, प्रधानमंत्री को दिया धन्यवाद। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन हॉस्पिटल में एडमिट हो गए थे। बता दें कि अब उन्हें अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। खबर है कि उन्हें ब्लड शुगर की जुड़ी समस्याओं के कारण शनिवार को रात को जमशेदपुर के टाटा मेन हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को फोन कर उनके हेल्थ का हाल जाना है। चंपई सोरेन को फोन कर पीएम मोदी ने उनके शीघ्र स्वास्थ्य होने की कामना की है। बता दें कि चंपई सोरेन के बीते शनिवार को ब्लड शुगर लेवल में गिरावट के कारण अस्पताल में भर्ती होना पड़ा। खबरों की माने तो चंपई सोरेन ने प्रधानमंत्री को धन्यवाद देते हुए कहा था कि वह काफ़ी बेहतर महसूस कर रहे हैं और जल्द ही अस्पताल से छुट्टी मिलने की उम्मीद कर रहे हैं। गांडे विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन ने कहा, हेमंत सरकार ने खुशी देने का किया है काम। गांडे विधायक कल्पना मुर्मू सोरेन ने रविवार को गुमला में हवाई अड्डा में मैया सम्मान यात्रा अंतर्गत आयोजित कार्यक्रम को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि झारखंड की आधी आबादी को हेमंत सरकार ने खुशी देने का काम किया है, जिसकी गूंज न केवल झारखंड बल्कि पूरे देश में है। उन्होंने कहा कि झारखंड में पहली बार ऐसा हुआ है जब किसी मुख्यमंत्री ने सभी मां और बेटियों को मैया सम्मान योजना से सम्मान देने का काम किया है। इस योजना के तहत मां और बेटियों को सबसे पहली किस्त 18 अगस्त को दी गई थी। इसके बाद हर महीने मां और बेटियों को बैंक खाता के माध्यम से हर माह एक हजार रुपये दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि झारखंड में पंद्रह सालों तक बीजेपी की सरकार थी, लेकिन भाजपा सरकार ने क्या दिया।
अब एटीएम से पैसे निकालने को लेकर बदल गया नियम, अब एक दिन में इतनी निकल सकेगी राशि। एटीएम से कैश निकालने के लिए अब नियम बदल गए हैं। बता दें कि एटीएम से कैश निकालने के लिए प्रत्येक बैंक अलग-अलग नियम रखे हुए हैं। साथ ही इसके साथ ही एक निश्चित सीमा, समय सीमा तय होता है। यह सीमा एटीएम कार्ड के प्रकार और बैंक के पॉलिसी के आधार पर निर्भर करता है। उदाहरण के लिए किसी बैंक के एटीएम से एक दिन में अधिकतम चालीस हजार तक की निकासी भी की जा सकता है, जी हाँ किया जा सकता है, जबकि कुछ अन्य बैंकों में यह सीमा पचास हजार तक भी हो सकती है। अगर आपको भी इस निर्धारित सीमा से अधिक कैश की ज़रूरत पड़ जाती है तो आपको अगले दिन तक इंतज़ार करना पड़ेगा। एटीएम से बड़ी रकम निकालने की सीमा केवल दैनिक आधार पर तय होता है, इसलिए यह जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है कि आप एक बार में कितनी राशि एटीएम से निकाल पाएंगे। बता दें कि अगर आप एक वित्तीय वर्ष में 20 लाख रुपए से अधिक नकद की निकासी करते हैं और आप पिछले तीन साल से इनकम टैक्स फाइल नहीं कर रहे हैं तो आपको टीडीएस का भुगतान करना होगा। इसका भी नियम आपको समझना होगा। जैसे ही आप 20 लाख रुपए से अधिक नकद निकालते हैं तो आपको इस स्थिति में दो प्रतिशत की दर से टीडीएस का भुगतान करना होगा। Jharkhand में चुनाव से पहले शिवराज ने खेला बड़ा दांव, Jharkhand में बीजेपी सरकार बनाने पर लागू किया जाएगा एनआरसी। केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक बड़ा बयान देते हुए कहा है कि Jharkhand में बीजेपी सरकार बनने पर, जी हां, बनने पर एनआरसी को लागू किया जाएगा और राज्य में नागरिकता का रजिस्टर भी बनेगा। शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि विदेशी घुसपैठियों को चुन चुन कर बाहर निकाला जाएगा। उन्होंने कहा कि Jharkhand में बीजेपी का विस्तृत संकल्प पत्र जल्द ही आने वाला है। शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि यह चुनाव केवल मुख्यमंत्री बनाने या किसी पार्टी की सत्ता के लिए नहीं है, यह Jharkhand को बचाने का चुनाव है। उन्होंने कहा कि बेटी, माटी और रोटी, इन तीनों की रक्षा करना हमारा संकल्प है। शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि बांग्लादेशी घुसपैठियों के कारण Jharkhand की डेमोग्राफी परिवर्तित हो रही है। उन्होंने कहा कि संथाल परगना में आदिवासी आबादी चौवालीस प्रतिशत से घटकर अट्ठाईस प्रतिशत रह गई है। देश के सरकारी बैंकों में भी शुरू हुई अग्निवीर जैसी भर्तियां। सरकारी बैंकों में अब अस्थायी भर्ती का सिलसिला शुरू हो गया है, जिसमें पाँच हजार से पंद्रह हजार रुपये तक के मानदेय पर कर्मचारियों की नियुक्ति की जा रही है। यह प्रक्रिया अप्रेंटिसशिप योजना के तहत हो रही है, जहां युवा उम्मीदवारों को एक साल के लिए प्रशिक्षु कर्मचारी के रूप में रखा जाएगा। इस योजना में Central Bank of India, State Bank, Bank of India, Union Bank of India, Canara Bank और इंडियन ओवरसीज बैंक ने भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें कि केनरा बैंक ने तीन हजार पदों पर भर्ती का ऐलान किया है। वहीं यूनियन बैंक ने पाँच सौ और इंडियन ओवरसीज बैंक ने एक सौ अठहत्तर पदों पर नियुक्ति की घोषणा की है।
बता दें कि अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के तहत एक साल तक बैंकों में ट्रेनिंग प्राप्त करेंगे करेंगे। इन नियुक्तियों के माध्यम से बैंकों में कर्मचारियों की कमी को पूरा किया जाएगा, लेकिन अस्थायी नौकरी की कोई गारंटी नहीं होगी। इग्नू ने बढ़ाई सभी असाइनमेंट को जमा करने की अंतिम तारीख। इग्नू यानी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू ने सभी असाइनमेंट को जमा करने की अंतिम तिथि बढ़ा दी है। खबर है कि इग्नू के छात्र अपना असाइनमेंट 31 अक्टूबर 2024 तक जमा कर सकते हैं। बता दें कि इग्नू ने असाइनमेंट सबमिट करने की डेट सभी तरह के कोर्सों के लिए बढ़ाई हैं। इनमें ODL, online programmes, GOAL, EVB और टीईई दिसंबर 2024 के असाइनमेंट शामिल हैं। यही नहीं, इग्नू ने हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी के रूप में जमा करने की तिथि भी बढ़ाई है। वहीं इग्नू ने जुलाई 2024 शैक्षणिक सत्र में फ्रेश एडमिशन के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख भी बढ़ा दी है। इग्नू अब ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग और ऑनलाइन कार्यक्रमों में एडमिशन के लिए 15 अक्टूबर तक आवेदन किया जा सकता है। बढ़ी हुई तारीख इग्नू के यूजी और पीजी लेवल के प्रोग्रामों के लिए है। इग्नू के ओडीएल और ऑनलाइन कोर्सों में एडमिशन चाहते हैं वे इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट IGNOU dot A C dot I N पर किए जा सकते हैं।